नमस्कार, मधु हिंदी क्लासेस में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम नागार्जुन की प्रसिद्ध कविता बादल को घिरते देखा है पढ़ेंगे। यह कविता अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज और हिंदी से जुड़े कई और पाठ्यक्रमों में पढ़ाई जाती है। इस कविता को पढ़ने से पहले या इस वीडियो को आगे बढ़ने बढ़ाने से पहले मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि इससे पिछली वीडियो में इस कविता का पाठ मैंने डाला है, तो आप इस कविता को समझने से पहले इस कविता का पाठ ज़रूर सुन लें और उसके बाद ये कविता फिर आपको और अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगी। ये कविता युग धारा में उन्नीस सौ उनतालीस में प्रकाशित हुई थी और सरस्वती पत्रिका के अक्टूबर 1940 के अंक में ये प्रकाशित हुई थी। नागार्जुन स्वभाव से घुमक्कड़ प्रवृत्ति के थे, उन्हें यायावरी रचनाकार माना जाता है। ये कविता भी उनके यायावरी जीवन से जुड़े अनुभवों पर आधारित है। इस कविता का आधार राहुल सांकृत्यायन जी के साथ हिमालय की यात्रा के दौरान उन्होंने जितने भी अनुभव ग्रहण किए थे, प्रकृति को जिस नज़रिए से देखा था, प्रकृति के निकटतम मनोरम चित्र को उन्होंने किस किस स्तर पर उन्होंने देखा, परखा, समझा, उन सभी अनुभवों के आधार पर उन्होंने इस कविता को लिखा है। मेरा कहने का मतलब ये है कि उनकी ये कविता उनके सच्चे अनुभवों पर आधारित है। इस कविता में जैसे कि कविता लिखते समय कवि कल्पना का सहारा लेता है, इस कविता में नागार्जुन ने अपनी हिमालय की यात्रा के दौरान हिमालय के जिस सौंदर्य को देखा, प्रकृति के जिन मनोरम चित्रों को वहाँ देखा, उन सभी को इस कविता में उन्होंने प्रस्तुत किया है। चलिए कविता की ओर हम बढ़ते हैं। कविता की शुरू की पंक्तियां हैं। अमल धवलगिरी के शिखरों पर बादल को घिरते देखा है। कवि कह रहे हैं इसमें कि उन्होंने निर्मल, स्वच्छ, सुंदर, उज्जवल पर्वतों पर, पहाड़ों के शिखरों पर, ऊंची चोटियों पर उन्होंने बादल को घिरते हुए देखा है। बहुत सारे कवियों ने बादलों पर कविता लिखी है, लेकिन ये कविता अपने आप में एक विशिष्ट कविता है, क्योंकि नागार्जुन जिस प्रकार से यहाँ पर बादलों का जिक्र कर रहे हैं, वो सिर्फ बादलों के सौंदर्य का जिक्र नहीं कर रहे हैं, बल्कि बादलों के सौंदर्य के साथ साथ वहाँ के पर्वतों को पर पर्वतों के सौंदर्य को, वहाँ के जीवन, वहाँ के वहाँ पर वास करने वाले सभी पशु पक्षी प्राणियों का जिक्र करते हुए उस सौंदर्य का एक अनुपम चित्र प्रस्तुत करते हैं। तो शुरुआत की पंक्ति में जैसा कि उन्होंने कहा, अमल धवलगिरी के शिखरों पर बादल को घिरते देखा है, इसका मतलब है कि वे वहाँ के जो पहाड़ हैं, हिमालय पर्वत के जो पहाड़ हैं, हिमालय पर्वत, उसके जो निर्मल, स्वच्छ, उज्जवल, उज्जवल इसलिए क्योंकि वो बर्फ से ढके हुए होते हैं, तो उज्जवल उन पहाड़ों की चोटियों पर उन्होंने बादल को घिरते हुए देखा है। आगे वे कहते हैं, छोटे-छोटे मोती जैसे उसके शीतल तुहिन कणों को मानसरोवर के उन स्वर्णिम कमलों पर गिरते देखा है, बादल को घिरते देखा है। आगे वो कह रहे हैं कि बर्फ की ओस की कण, ओस के जो कण हैं जो कि बर्फ से निर्मित हैं, वे कण वहाँ मानसरोवर जो है, मानसरोवर में जो कमल खिले हुए हैं, स्वर्णिम कमल खिले हुए हैं, उन कमल की पत्तियों पर बर्फ के ओस की बूंदें इस प्रकार प्रतीत हो रही हैं मानो उन पर मोती जड़े हुए हैं। तो नागार्जुन ने यहाँ पर हिमालय पर्वत के सौंदर्य के साथ साथ उन्होंने मानसरोवर के जो मानसरोवर का जो सौंदर्य है जो कि वहाँ के कमलों से निर्मित होता है, उन कमलों पर किस प्रकार वहाँ की ओस दिखाई देती है उसका यहाँ पर एक चित्र प्रस्तुत किया है। उन्होंने कहा है कि जो मानसरोवर में कमल खिले हुए हैं वो स्वर्णिम आभा लिए हुए होते हैं और उन स्वर्णिम कमलों पर जो ओस की बूंदें गिरी हुई होती हैं वो मोती के समान प्रतीत हो रही हैं। तो ये जो चित्र है उस वातावरण को बहुत मनोरम बना रहा है। इन पंक्तियों में कवि ने प्रकृति का एक ऐसा बिंब, ऐसा चित्र प्रस्तुत किया है जो हिमालय के उस भाग पर स्थित है जहाँ मानसरोवर जहाँ मानसरोवर है। अगली पंक्तियों में कवि कह रहे हैं, तुंग हिमालय के कंधों पर छोटी बड़ी कई झीलें हैं, उनके श्यामल नील सलिल में समतल देशों से आ आकर पावस की ऊमस से आकुल तिक्त मधुर विष तंतु खोजते हंसों को तिरते देखा है, बादल को घिरते देखा है। कवि यहाँ क्या कह रहे हैं, तुंग हिमालय के कंधों पर, यानी कि ऊंचे हिमालय के कंधों पर। अब यहाँ पर उन्होंने मानवीकरण किया है। हिमालय के कंधों से बहुत सारी झीलें वहाँ पर बहती हैं, कुछ छोटी झीलें हैं, कुछ बड़ी झीलें हैं। उन झीलों का जो सौंदर्य है वो सौंदर्य उस उन झीलों के का जो पानी है उस पानी के रंगों में भी उस उन उस पानी उस उन झीलों के पानी के रंग में भी वो सौंदर्य झलकता है। और वो जो सौंदर्य वो किस तरीके से दिखता है कि छोटी बड़ी कई झीलें हैं, उनके श्यामल नील सलिल में, श्यामल यानी कि पर्वत की परछाई पड़ने पर उन उन झीलों का जो पानी है वो श्यामल रंग का प्रतीत होता है, काले रंग का प्रतीत होने लगता है। और जब उन पर पर्वत आसमान की, आकाश की परछाई पड़ती है, आकाश का जब प्रतिबिंब उनमें दिखाई देता है तो वही पानी नीला प्रतीत होने लगता है। तो ऐसी स्थिति में कि उन झीलों का जो सौंदर्य है वो उस पानी के रंगों में भी नज़र आता है, जो कहीं हमें काला नज़र आता है, कहीं हमें नीला नज़र आता है। आगे कवि कहते हैं कि समतल देशों से आ आकर पावस की ऊमस से आकुल, तिक्त मधुर विस्तंतु खोजते हंसों को तिरते देखा है। क्या कहते हैं कि इन झीलों का सौंदर्य सिर्फ उसके पानी के दो रंगों में ही नहीं है, बल्कि इनका सौंदर्य उन प्रवासी पक्षियों के आने से भी बढ़ता है, जो कि मैदानी इलाकों से गर्मी की उमस से व्याकुल होकर इन झीलों में आकर यहाँ बसते हैं। यहाँ उन्होंने हंसों का जिक्र किया है। उन्होंने कहा है कि मैदानी इलाकों से हंस जब गर्मी की उमस से व्याकुल होते हैं तब वे वहाँ से अपना स्थान छोड़कर मानसरोवर के या कहें कि ये इधर हिमालय की जो छोटी बड़ी झीलें बहती हैं उन झीलों के पानी में आकर वास करते हैं। तो यहाँ पर उन्होंने हंसों को प्रवासी पक्षियों के रूप में देखा है और ये प्रवासी पक्षी भी हिमालय के सौंदर्य को बहुत बढ़ाते हैं। आगे वे कह रहे हैं कि उन्होंने यहाँ पर क्या करते हुए उन्हें देखा है। उन्होंने देखा है कि तिक्त मधुर विष तंतु खोजते हंसों को तिरते देखा। इसमें न केवल वे इन झीलों के पानी में तैर रहे हैं, बल्कि कमल नाल में स्थित जो तिक्तता लिए हुए मधुर जो कण हैं, जो विष तंतु हैं, उन विष तंतुओं को कमल नाल में से खोजते हुए देखा है। अब यहाँ पर ये एक बात बहुत महत्वपूर्ण है कि लेखक यहाँ पर कवि नागार्जुन ने आ, कसैले आ, आ, तीखे कसैले कसैला जो स्वाद है उस स्वाद के साथ साथ उन्होंने एक तीसरे स्वाद का जिक्र किया है जो कि मधुर है। ये उनके लेखन की विशिष्टता है कि ये स्वाद को सीधे सीधे ना बोलकर बल्कि उसमें उसमें दो एक युग्म लगाकर उसे इस तरीके से प्रस्तुत करते हैं कि उसका जो स्वाद है वो पाठक के मन में एक तरीके से छाप छोड़ जाए। तो यहाँ पर वे कह रहे हैं कि ये जो हंस हैं ये कमल नाल में से तीखे कसैले मधुर विष तंतुओं को खोजते हुए नजर आते हैं और ऐसा करते हुए वे जो हंस हैं उन झीलों में बहुत ही सुंदर प्रतीत हो रहे हैं।
आगे कवि कहते हैं, ऋतु वसंत का सुप्रभात था, मंद मंद था अनिल बह रहा, बालारुण की मृदु किरणें थी, अगल बगल स्वर्णाभ शिखर थे। अब यहाँ पर आ, कवि नागार्जुन वसंत ऋतु के प्रभात का जिक्र कर रहे हैं, सुबह का जिक्र कर रहे हैं, जो कि बहुत ही खूबसूरत लगती है। यहाँ वो कह रहे हैं कि ऋतु बसंत का सुप्रभात था, कि वसंत ऋतु का प्रभात था, सुबह थी और वातावरण में धीमी धीमी गति से हवा बह रही थी। इसमें वो क्या देख रहे हैं कि स्वर्णिम आभा लिए हुए जो पर्वत हैं वो अगल-बगल दिखाई दे रहे हैं और उनके बीच में से बाल अरुण यानी कि उदित होता हुआ सूर्य, बाल अरुण मतलब सूर्य का बच्चा कहेंगे वैसे तो इसे, तो इसका अर्थ ये है कि जब बादल, जब सूर्य उदित हो रहा होता है तो वो अपनी बालावस्था में होता है और उस अवस्था में सूर्य का जो रंग है वो स्वर्णिम आभा लिए हुए होता है और जब ये सूर्य की किरणें उन पर्वतों पर पड़ रही है जो कि बर्फ से ढके हुए हैं तो उनका रंग जो है वो सुनहरा दिखाई देने लगता है। जो ये दृश्य जो है, ये सुबह का ये जो दृश्य है, ये अपने आप में बहुत ही खूबसूरत उस समय दिखाई देता है। आगे कवि कहते हैं, एक दूसरे से विरहित हो अलग अलग रहकर ही जिनको सारी रात बितानी होती, निशा काल के चिर अभिशापित बेबस उन चकवा चकई का बंद हुआ क्रंदन। कवि यहाँ प्रकृति का सौंदर्य सिर्फ उसकी खूबसूरती में नहीं देख रहे हैं, बल्कि वे उन लोक कथाओं में या फिर उन उन बातों में भी यहाँ पर देख रहे हैं जो कि लोक में बहुत अधिक प्रचलित है। चकवा चकवी का अभिशाप या उनकी कथाएं जो हैं लोक में बहुत प्रचलित हैं। ऐसा माना जाता है कि जो चकवा चकवी पक्षी हैं उन्हें एक अभिशाप मिला हुआ है कि वो रात के समय अलग हो जाएंगे और दिन में वो एक साथ रहेंगे। तो जो उनके विरह की वेदना है, ये जो प्रकृति का सौंदर्य है उस विरह वेदना को भी समाप्त कर रहा है। ये इतना मनोरम है। क्या कह रहे हैं कवि कि वे चकवा चकवी जिन्हें अभिशाप मिला हुआ है रात भर अलग रहने का, जो कि एक दूसरे के विरह में रात भर रोते हैं, उन अभिशापित चकवा चकवी को भी इस वातावरण में, इस प्रभात में बालारुण की मधुर किरणें जो जो उदित हुई हैं, इन किरणों के आगमन से उनका क्रंदन भी, उनका रोना भी समाप्त होता है और जो पूरी रात उन्हें एक दूसरे के विरह में बितानी है, एक दूसरे से अलग-अलग होकर बितानी है, उस विरह का अंत इन इन सुबह के इस वातावरण में मिलता है। इसका अंत इस वातावरण से होता है, सूर्य की स्वर्णिम किरणों के साथ होता है। यहाँ पर न केवल उनका क्रंदन बंद होता है, आगे वो क्या कह रहे हैं, फिर उनमें उस महान सरवर के तीरे शैवालों की हरी दरी पर प्रणय कलह छिड़ते देखा है, बादल को घिरते देखा है। अब जब उनका विरह समाप्त हुआ है तो वो एक दूसरे से इस प्रकार मिल रहे हैं मानो प्रणय कलह कर रहे हो। अब प्रणय जो है प्रेम को कहा जाता है और कलह एक तरीके के झगड़े को कहा जाता है। तो ये प्रेमपूर्ण जो झगड़ा उनके बीच में हो रहा है ये बहुत मनोरम लग रहा है और उस दृश्य की शोभा को और अधिक बढ़ा रहा है। और इसमें एक और बात बहुत महत्वपूर्ण है कि यहाँ उन्होंने शैवालों की हरी दरी का जिक्र किया है, यानी कि जो आ, क्या कहेंगे सरोवर के किनारे का जो पानी होता है उसमें काई नुमा एक घास जो है उस पानी को ढके रखती है, वो दरी के समान लगती है। वो उस जो चकवा चकवी हैं उसके ऊपर वो अपना प्रणय कलह कर रहे हैं, यानी कि अपनी प्रेमपूर्ण लीलाओं में मस्त हो जाते हैं और वो दृश्य अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। तो ऐसे प्रकृति का जिक्र करते हुए आगे कवि कहते हैं कि मैंने इसी वातावरण में बादल को घिरते हुए देखा है। अब यहाँ महत्वपूर्ण बात यह है कि जैसे शैवालों की हरी दरी का जिक्र उन्होंने किया है तो ये भी एक मानवीकरण है कि प्रकृति में जो एक स्वतः उदित घास है, जो शैवाल के शैवाल है, वो एक दरी की तरह दिखाई दे रही है, ये भी अपने आप में एक मानवीकरण हमें यहाँ नज़र आता है। साथ ही यहाँ जो एक विरह का वर्णन इन्होंने किया है, चकवा चकवी के विरह का वर्णन किया है, उनके रुदन का, क्रंदन का जो वर्णन इन्होंने किया है, इसमें उन उन पर कालिदास का जो काव्य मेघदूत है उसमें जो उनकी विरह वेदनाओं का उन्होंने वर्णन किया उसकी छाया हमें यहाँ नज़र आती है। तो इससे हमें पता चलता है कि नागार्जुन पर कालिदास का कालिदास नागार्जुन के प्रिय कवि रहे हैं और उनकी कविताओं का प्रभाव उनकी कविताओं पर हमें देखने को मिलता है। आगे कवि कह रहे हैं, दुर्गम बर्फानी घाटी में शत सहस्त्र फुट ऊंचाई पर। अब दुर्गम का मतलब है जहां पर पहुंच पाना बहुत मुश्किल है, असंभव सा प्रतीत होता है। उन बर्फानी घाटियों पर, बर्फ की घाटियों पर जो कि पहाड़ों से घिरी हुई है, उन घाटियों में शत सहस्त्र फुट ऊंचाई पर, इतनी ऊंचाई का उन्होंने जिक्र किया है कि ये जो जिन्होंने कभी पर्वत नहीं देखे हों उनके लिए एक बहुत आश्चर्यचकित कर देने वाला ये वर्णन है कि सैकड़ों हजारों फुट की ऊंचाई पर उन्होंने क्या देखा है। वहां पर अलख नाभि से उठने वाले निज के ही उन्मादक परिमल के पीछे धावित हो होकर तरल तरुण कस्तूरी मृग को अपने पर चिढ़ते देखा है। उन्होंने उन दुर्गम बर्फानी घाटियों पर जो कि सहस्त्र मतलब शत सहस्त्र सैकड़ों फुट ऊंचाई पर जो स्थित हैं, वहां पर उन्होंने कस्तूरी मृग को देखा है, उस मृग को देखा है जो अपनी ही नाभि से, अलख नाभि यानी कि वह नाभि जो उसे दिखाई नहीं देती है, उस नाभि से न दिखाई देने वाली जो है परिमल सुगंध, कस्तूरी सुगंध जो उसके भीतर से वातावरण में फैल रही है, जो उसे मोहित कर रही है, जिसके पीछे वो पागलों की तरह भाग रहा है, उन मृगों को, उन कस्तूरी मृगों को उन्होंने वहां पर देखा है। कस्तूरी मृग का जिक्र भी साहित्य में बहुत जगह पर हुआ है। इनको इसका जिक्र यहाँ पर उन्होंने अपने यथार्थ को प्रस्तुत करते हुए, जो कि उन्होंने अपने यथार्थ अनुभव से उन्होंने देखा है, तो उसका जिक्र उन्होंने यहाँ किया है। अब यहाँ पर यह ध्यान देने वाली बात है कि कस्तूरी मृग का जिक्र पहले भी बहुत सारी कविताओं में हो चुका है, तो इसमें क्या अलग है? इसमें उन्होंने यहाँ पर तरुण तरल तरुण कस्तूरी मृग की बात की है, यानी कि ये वो मृग है जो जो अपने यौवन में भी मदमस्त है, ना केवल उस परिमल, उस सुगंध, कस्तूरी की सुगंध में ही मदमस्त है, बल्कि अपने यौवन में भी वो मदमस्त है। और इसी के कारण जब वो उसको सुगंध को नहीं पकड़ पा रहा है, उसको प्राप्त नहीं कर पा रहा है, और इस ज्ञान से भी अनभिज्ञ है कि ये उसके भीतर की ही जो है सुगंध है, तो जब वो उसे नहीं प्राप्त कर पा रहा है तो वो अपने आप पर ही इतना खींच रहा है। उसकी ये जो खीजन है, ये उसका जो चिढ़ना है, उसका खींचना है, ये असफलता मतलब उस महक को ना प्राप्त करने की असफलता से भी उत्पन्न है, और उसके भीतर जो उसका उसका यौवन है, जो उसकी तरल तरुणाई है, उसके कारण भी वो जितनी कोशिश कर रहा है उसमें असफल होने के बाद जो उसमें खींच उत्पन्न हो रही है, उसका भी यहाँ पर जिक्र किया गया है। यहाँ पर ये बाल तरुण जो है नव युवकों का भी प्रतीक हो सकता है, क्योंकि जिस तरीके से नव युवक किसी बात पे असफल होकर अपने आप पर खींचते हुए नजर आते हैं, उसी तरीके से यह यहाँ यह मृग भी जो है कस्तूरी मृग भी खींचते हुए नजर आ रहे हैं। तो कवि ने यहाँ पर पूरा एक सादृश्य वर्णन किया है, प्रतीकात्मक चित्रण यहाँ पर उन्होंने किया है, तो ये चीज़ें यहाँ पर ध्यान देने योग्य हैं। आगे वे कह रहे हैं, तरल तरुण कस्तूरी मृग को अपने पर चिढ़ते देखा है, बादल को घिरते देखा है।
अगली पंक्तियों में, अगले पैराग्राफ में कवि कह रहे हैं, कहाँ गया धनपति कुबेर वह, कहाँ गई उसकी वह अलका। अब यहाँ पर उन्होंने जो है ये पता चल रहा है कि यहाँ पर उन पर कालिदास के काव्य मेघदूत का जिक्र उन्होंने यहाँ किया है, जो कि मैं अभी आगे पढ़ूंगी। तो यहाँ पर वे जो पिछला साहित्य लिखा गया है, जो प्रकृति को लेकर लिखा गया है और जितनी बातें उसमें लिखी गई हैं, एक तरीके से वहाँ पर उन पर प्रश्न चिन्ह भी लगा रहे हैं। वे कह रहे हैं कि यहाँ पर कालिदास के काव्य में मेघदूत में हमें ये पता चला था, यहाँ पर धनपति कुबेर और उनकी अलकापुरी का जिक्र यहाँ पर किया गया था। तो यहाँ पर जो जिस कुबेर का जिक्र किया था उस पर यहाँ वे कह रहे हैं कि कहाँ गया धनपति कुबेर वह, वह जो शोषक है, वह जो पूंजीपति है कुबेर, उसका यहाँ कहीं कोई ठौर ठिकाना नज़र नहीं आ रहा है। उसकी अलकापुरी यानी कि उसकी जो राजधानी थी जिसका जिक्र किया गया था वो वो भी यहाँ नज़र नहीं आ रही है। नहीं ठिकाना कालिदास के व्योम प्रवाही गंगा जल का। अब यहाँ पर वे कालिदास के मेघदूत का जिक्र करते हुए कह रहे हैं कि यहाँ कालिदास ने अपने काव्य मेघदूत में जिस गंगा जल का जिक्र किया था जो कि व्योम प्रवाही था, कहने का मतलब है कि जब गंगा अपने हिलोरे भरती थी, उसमें कालिदास ने मेघदूत में ऐसा जिक्र किया है कि जब वो हिलोरे भरती थी तो इतनी ऊंची ऊंची उसकी लहरें जाती थी कि वो ऐसा प्रतीत होता था कि गंगा आकाश से ही बह रही है। तो वो कह रहे हैं कि जो आकाश की ओर जाने वाली गंगा थी वो यहाँ नज़र नहीं आ रही है। आगे वे कह रहे हैं, ढूंढा बहुत परंतु लगा क्या मेघदूत का पता कहीं पर। वे कह रहे हैं कि मैंने यहाँ बहुत ढूंढा लेकिन जो वो मेघदूत थे, यानी कि जो यक्ष ने यक्षिणी को संदेश भेजने के लिए मेघों को दूत बनाकर भेजा था, वे मेघदूत, उन मेघदूतों को बहुत खोजा लेकिन यहाँ नज़र नहीं आ रहे हैं। कौन बताए वह छाया में बरस पड़ा होगा ना यहीं पर। वे कह रहे हैं कि इस बात को कौन बता पाएगा कि वे जो मेघ थे वे छायामय थे, यानी कि जो अभी थे और अभी गायब हो गए हैं, क्षण भर के लिए जो सत्य थे फिर वो असत्य हो गए हैं, वे यहीं कहीं बरस ना गए हों। अब ये यहाँ बरसना जो है ये यक्ष और यक्षिणी का जो विरह था, उस विरह का जो रुदन था उसको प्रकट कर रहा है कि बादलों का बरसना यानी कि उनके उनके दुख का को प्रकट करने का यहाँ प्रतीक बन जाता है। और यहाँ पर वे ये भी कह रहे हैं, जाने दो वह कवि कल्पित था। वे कह रहे हैं कि ये सब अभी तो नज़र नहीं आ रहे हैं, ये कवि की कल्पनाएं हो सक, ये उस समय कवि की कल्पनाएं थी और ये भी हो सकता है कि ये उस समय का सत्य था जब इन्हें लिखा गया था। तो उस समय जो सत्य था वो आज भी सत्य हो ये ज़रूरी नहीं है। इसलिए वे यहाँ जो इस समय देख रहे हैं कि उन्हें ना तो मेघदूत नज़र आ रहे हैं, ना कुबेर यहाँ नज़र आ रहे हैं, ना उनकी अलकापुरी नज़र आ रही है, तो इन और ना ही उन्हें व्योम प्रवाही गंगा जल नज़र आ रहा है, ना वो वो गंगा नज़र आ रही है जो आकाश तक हिलोरे मारती है, उस तरीके से गंगा यहाँ नज़र नहीं आ रही है। तो कवि अपने ही इन प्रश्नों को इस बात को कहकर शांत कर देते हैं कि जाने दो वह कवि कल्पित था, वो कवि की कल्पना हो सकती है या फिर कवि का वो उस समय का सत्य था जो उस समय उन्होंने जिया और उस समय उन्होंने लिखा। यहाँ आगे वे कह रहे हैं, मैंने तो भीषण जाड़ों में नभचुंबी कैलाश शीर्ष पर महामेघ को झंझा नील से गरज गरज भिड़ते देखा है, बादल को घिरते देखा है। अब इससे पहले उन्होंने ये कहा है कि मेघदूत का पता कहीं ढूंढा बहुत परंतु लगा क्या, मेघदूत का पता कहीं पर, कौन बताए वह छाया में बरस पड़ा होगा ना यहीं पर। अब यहाँ पर बादलों का जो जिक्र किया गया है इन पंक्तियों में, वो ये किया गया है कि बादल जो है करुणा लिए हुए हैं और यक्ष और यक्षिणी के विरह की जो वेदना है उसको प्रकट करते हुए यहाँ नजर आ रहे हैं। लेकिन अगली ये जो पंक्तियां हैं जो मैंने अभी पढ़ी, मैंने तो भीषण जाड़ों में नभचुंबी कैलाश शीर्ष पर, इनमें इसमें जो बादलों का जिक्र किया है वो इसके बिल्कुल विपरीत है। बादल न केवल आ, आ, अपने आ, क्या कहूँगी कि संवेदन संवेदनपूर्ण चित्रण केवल बादलों का नहीं हुआ है। बादल केवल अपनी स, मतलब प्रकृति केवल जो है संवेदनाओं को प्रकट करने का ही माध्यम नहीं होती, बल्कि वो एक योद्धा के रूप में भी हमें लड़ती हुई नजर आती है, जो हम इन पंक्तियों में देखते हैं। कवि कह रहे हैं कि मैंने भीषण जाड़ों में भी नभचुंबी कैलाश शीर्ष पर, कि आकाश तक जिसकी चोटियां ऊंची हैं उस कैलाश पर्वत पर महामेघ के झंझा नील से, यानी कि तेज हवाओं से उन बादलों को, महामेघों को गरज गरज कर भिड़ते देखा है, योद्धाओं की तरह लड़ते देखा है, मैंने बादल को घिरते देखा है। यहाँ पर कवि ने बादलों का विकराल और विकट एवं और भयानक रूप भी प्रस्तुत किया है और इससे पहले उन्होंने बादलों के कोमल और संवेदनशील रूप को इसमें प्रस्तुत किया था। इसमें ये बात भी ध्यान देने योग्य है कि कल्पना उतनी ही सुंदर और आकर्षक हो, होती है जितनी कि उसकी वास्तविकता भी हो। तो यानी कि कल्पना का सहारा इतना अधिक नहीं आ, आ, इतना अधिक नहीं होना चाहिए कि जब उसकी वास्तविकता का जिक्र किया जाए तो वो सच्ची ना लगे। तो यहाँ पर कवि जो है अपने कालिदास के काव्य के माध्यम से और बादलों के एक भयानक रूप के माध्यम से बादलों के दो रूपों को यहाँ पर दिखा रहे हैं कि बादल केवल दूत का काम ही नहीं करते बल्कि गरज गरज कर लड़ते भिड़ते भी नज़र आते हैं, भयानक प्रकृति का रूप भी नज़र आते हैं।
अगली पंक्तियों में, और ये जो पैराग्राफ मैं अब करा रही हूँ ये भी अपने आप में महत्वपूर्ण है, व्याख्या की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है। इसमें कवि कह रहे हैं, शत शत निर्झर निर्झरणी कल मुखरित देवदास कानन में। क्या कह रहे हैं कि देवदास के जंगलों में सैकड़ों झरने और नदियां कलकल ध्वनि कर रही हैं। यहाँ पर दो चीज़ें ध्यान देने वाली हैं और महत्वपूर्ण है। पहली, यहाँ उन्होंने देवदारू का जिक्र किया है। हिमालय पर्वत की जो शोभा है, जो सौंदर्य है, उसमें देवदारू के वृक्ष बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं, जिसका जिक्र कामायनी में जयशंकर प्रसाद ने भी किया था। तो हिमालय पर्वत के सौंदर्य का एक अभिन्न अंग देवदारू है, जिसका जिक्र यहाँ पर उन्होंने नागार्जुन ने किया है। साथ ही उन्होंने जो झरने और नदियों की कलकल ध्वनि, कलकल ध्वनि पानी की आवाज़ को कहते हैं, पानी की जो आवाज़ होती है उसे कलकल ध्वनि कहा जाता है। तो इस कलकल ध्वनि और ये जो देवदारू के जंगल का जो जिक्र किया है उन्होंने, इस जंगल, इन जंगलों में ये जो कलकल ध्वनि है एक संगीतमय वातावरण निर्मित कर रहा है। तो ये जो संगीतमय वातावरण है ये प्रकृति की शोभा को और अधिक बढ़ा रहा है। आगे क्या कह रहे हैं कि इन देवदास के जंगलों में शोणित धवल भोज पत्रों से छाई हुई कुटी के भीतर, यानी शोणित यानी कि लालिमा, शोणित का मतलब होता है रक्त का जो रंग होता है लाल रंग, लाल रंग युक्त लालिमा युक्त शोणित धवल, धवल यानी कि सफेद, लालिमा युक्त सफेद भोज पत्रों से इन जंगलों में एक कुटिया छाई हुई है, झोपड़ियां बनी हुई हैं, कुटी छाई हुई है। उन कुटियों के भीतर, उन कुटियों के भीतर कवि ने क्या देखा है? रंग बिरंगे और सुगंधित फूलों से कुंतल को साजे। क्या देख रहे हैं कि वहां अभी तक आपने देखा कि कवि ने बहुत सारे पशु पक्षियों का, जिसमें कि उन्होंने कस्तूरी मृग का जिक्र किया, चकवा चकवी का जिक्र किया, हंसों का जिक्र किया, वहाँ की प्राकृतिक शोभा का वर्णन किया। अब उन्होंने यहाँ पर रहने वाले जो प्राणी हैं, जो और अन्य मनुष्य हैं, उनका जिक्र करते हुए कहा है कि इन कुटियों के भीतर रंग बिरंगे और सुगंधित फूलों से, रंग बिरंगे सुगंधित महक वाले फूलों से कुंतल यानी अपने केश, अपने बालों को सजाए हुए, इंद्रानील की माला डाले शंख सरीखे सुगढ़ गलों में, यानी कि शंख के समान सुंदर सुगढ़, और शंख का जो रंग है वो समुद्री सफ़ेद या थोड़ा सा पीलापन लिए हुए होता है, उन कोमल सुंदर और समतल, मतलब समतल यानी कि चिकने गलों में, गले यानी गर्दन में इंद्रानील की माला डाले हुए, कानों में कुवलय लटकाए, यानी कि कानों में नील कमल के कुंडल उन्होंने लटकाए हुए हैं। शतदल कमल, शतदल लाल कमल वेणी में, और साथ ही उन्होंने सौ पंखुड़ियों वाले शतदल लाल कमल, लाल कमल जिनकी सौ पंखुड़ियां हैं, ऐसे कमल उन्होंने अपनी चोटियों में सजाए हुए हैं, गूंथे हुए हैं। यहाँ पर शंख सरीखे जहाँ उन्होंने बोला है वहाँ शंख के जैसे गलों की बात की जा रही है, गर्दन की बात की जा रही है, तो यहाँ पर ये उन्होंने उपमा ली है जो कि बहुत ही सुंदर है। आगे वे कह रहे हैं, रजत रचित मणि खचित कला में पान पात्र द्राक्षासव पूरित, यानी कि चांदी के बने हुए रचित मणि खचित कला में, यानी कि चांदी के बने हुए कलात्मक प्याले जो कि मणियों से जड़े हुए हैं, वे वहाँ वे प्याले मदिरा से भरे हुए वहाँ रखे सामने आम आ, रखे आमने सामने आ एक दूसरे के आमने सामने वे प्याले जो कि मदिरा से परिपूर्ण हैं, जिनका जिन प्यालों का भी अपना एक सौंदर्य है, जो कि चांदी के हैं, मणियों से जड़े हुए हैं, कलात्मकता उनमें झलक रही है, ऐसे प्यालों में मदिरा भरकर आमने सामने रखी हुई है। किस किस पर आमने सामने रखी हुई है? लोहत लोहित चंदन की त्रिपुटी पर, लाल चंदन की त्रिपदी पर वे रखे हुए हैं प्याले। और नरम निदाग बाल कस्तूरी मृग छालों पर पलथी मारे मदिरा ऋण आंखों वाले उन उन्मद किन्नर किन्नरियों की मृदुल मनोरम अंगुलियों को वंशी पर फिरते देखा है, बादल को घिरते देखा है। यानी कि वो क्या कह रहे हैं कि वहाँ पर लाल चंदन की त्रिपदी पर चांदी के मणियों जड़े प्यालों में मदिरा आमने सामने रखी हुई है रखी हुई है और वहाँ नरम निदाग कस्तूरी मृग की, यानी कि बाल कस्तूरी मृग जो है उसकी छाल, उसकी जो खाल है उसको बिछाकर वहाँ मदिरा में मदमस्त हुए आ, आ, किन्नर किन्नरियाँ जिनकी आंखें मदिरा पान से लाल हो रखी हैं, वे किन्नर किन्नरियाँ उन पर बैठे हुए हैं। उनके सामने जो है मदिरा के प्याले, खूबसूरत मदिरा के प्याले जिसका जिक्र मैंने अभी किया था, जो कि चांदी के हैं, मणियों से जड़े हुए हैं, मदिरा से परिपूर्ण हैं, वे आमने सामने रखे हुए हैं। उन किन्नर किन्नरियों की मृदुल कोमल मनोरम, उनकी सुंदर कोमल मनोरम उंगलियों को नागार्जुन ने क्या देखा है? बांसुरी पर, वंशी पर फिरते देखा है। तो बादल को घिरते देखा है, आगे वे कह रहे हैं। इसमें यहाँ पर उन्होंने न केवल इससे पहले जैसे उन्होंने यहाँ के पशु पक्षियों की बात की थी, उसी तरीके से हिमालय पर्वत पर्वत पर वास करने वाले जो किन्नर किन्नरियां हैं उनके उनके सौंदर्य का भी यहाँ पर उन्होंने बहुत ही खूबसूरत चित्रण इस इस कविता में उन्होंने किया है। अब यहाँ पे किन्नर किन्नरी जो हैं वे हिमवत और हिमकूट क्षेत्र में रहने वाले जो हैं प्राणी हैं। ऐसा माना जाता है कि ये ब्रह्मा के नाखून से पैदा हुए थे और इनका जो मुख्य काम जो होता था वो संगीत से जुड़ा हुआ होता था और ये जो है देवताओं को प्रसन्न करने के लिए नृत्य किया करते थे, वाद्य यंत्र बजाया करते थे। तो उनका जिक्र इन इस कविता में इन्होंने यहाँ पर किया है। इस कविता में कुछ और बातें भी बहुत महत्वपूर्ण हैं, जैसे कि इसमें इन्होंने हंस का जिक्र किया है, चकवा चकवी का जिक्र किया है। तो ये जो जिक्र किए हैं उन्होंने, ये अकारण नहीं थे, बल्कि इनका जिक्र इसलिए किया है कि ये दोनों ही लोक प्रचलित पक्षी हैं और इनका लोक कथाओं में, लोक लोक बातचीत में इनका जिक्र बहुत होता है। जो ये हंस है वो खूबसूरत पक्षी माना जाता है और एक कोमल समझदार पक्षी माना जाता है, जबकि चकवा चकवी एक बदनाम प्रेमी के रूप में माने देखे जाते हैं। तो इनका जिक्र लोक से जुड़ने के लिए यहाँ पर किया गया है। तो इस पूरी की पूरी कविता में कवि ने अपने भोगे हुए यथार्थ को, अपने आँखों से देखे हुए यथार्थ को प्रस्तुत किया है। इन पंक्तियों में उन्होंने बहुत सारे बिंब प्रकृति के प्रस्तुत किए हैं, मानवीकरण का प्रयोग किया है, प्रतीकात्मक शैली का प्रयोग किया है। इसके साथ साथ इस कविता में उन्होंने संस्कृत निष्ठ भाषा का भी प्रयोग किया है। प्रकृति का सौंदर्य प्रस्तुत करते हुए उन्होंने प्रकृति के हर रूप को इसमें, जो कि हिमालय पर्वत पर हमें नज़र आता है, वो हम इसमें देख सकते हैं। जिन लोगों ने कभी हिमालय के सौंदर्य को नहीं देखा हो, इस कविता के माध्यम से वो हिमालय के सौंदर्य को जान सकते हैं। साथ ही इस कविता के माध्यम से कवि ने हिमालय पर्वत का जो परंपरागत जीवन है, जो कि वहाँ के पशु पक्षियों से निर्मित है, वहाँ वास करने वाले जो किन्नर किन्नरियाँ हैं या जो लोग वहाँ रहते हैं, उनसे निर्मित है वो परंपरागत जीवन, उससे हमें अवगत कराया है। ये इस कविता की महत्वपूर्ण बात है और ये कविता हिंदी साहित्य की महत्वपूर्ण कविताओं में से एक है। उम्मीद करती हूँ कि इस कविता को समझाने में मैं सफल रही होंगी। फिर भी यदि कुछ आपको समझ ना आया हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।